जाकी जी क्या कहना चवगे आज फिर से एक बहार यहरिंग था कोट ने आपकी भी अपील अपील सुनी है साथ मैं Уनकी साइटी भी अपील सुनी है क्या कहा है जज ने ? आज आदिल के वकील ने बेल अप्लिकेशन की कि उसकी सुनवाई थी और सरकारी वकील की तरफ से फ्रेश्रमान की मांग की गई है, अप्लिकेशन की गई है कि पुलीस वालों को पुलीस कस्टडी मिली ने की इसके लिए उन्होंने दोबारा अप्लिकेशन किया है ताकि तो मतलब बेर अभी इतना रिजेक्ट हुआ है ना मिला है उसकी यहरिकों की चूस्टे के बाद जो भी पैस्टा आगा तूस्टे के बाल भी पता चाहिए रफी हमने देखा कि बार-बार आपकी वकील अंदर सभी सबूते सबूत बताने की कोशिश कर रही थी जज को लेकिन फिर भी हो कही ना कई उनको कन्वेंस करने वाली बात लग रही थी क्या सबूत क्या उनको अभी भी अप्रोप्रियेट लगने ही रहे क्योंकि बहुत कोश मैं अभी तब ऐन्य तब भी तब अब डिसिजन लें गे, मुझे नहीं बता मैंने सबूत कहते हैं मैं जानते नहीं हूँ कोटकचरी मैं जानती नहीं मैं एड़ोकेट हैं और सारे खोट उन्हों पेषगिया है उन्हों ने अभी दलील रहे हैं जट साब को उनके आदिल के वकिल उनको सी बेल बेल के बेल दो कह रहे थे बड़ मेरी अड़ोकेट ने फाइट किया कि सर एक बार सबूत देख लो आप मेडिकल देख लो, सडिफिकर देख लो, वो लड़ी है पीसी होना बहुत जादा जरूरी था विकोज अभी तक के इन्वेस्टिकेशन नहीं हुई है अगर पीसी नहीं हुई है तो, वेल अब कितना उमेद रख रहे हैं कि अब पुलीस ने अपना काम कर दिया है, अप्लिकेशन कर दिया है, वापिस से रिमान मांगी है अब वो जद्साफ पर रख रहे हैं कि या पैसला करते हैं और उसके बाद में पुलीस रिसाइड करेगी अगर उनको पीसी नहीं मिलते है तो आगे वो क्या कारवाई करें वो पुलीस के हाथ हम नमारी तरफ से सारी चीज़े दख रहे हैं कि आदिन खुझ चाह रहे थे कि जशिंग वो मेरे घर में अरेस्ट हुए तो आदिन नहीं खुझ जाहठा कि मुझे मिलना है, मुझे मिलना है तो मैंने गर आप में कुझा क्यो मिलना है बनतां कि मुझे सुब्वाकर में मिलूँगा visa में तुमने का ठीक है, वह आये गर पर जो कुछ भी वहा फिर पुलीस को बता है और एक चीज आपने ख़ए थी आदिल का फोन उनके पास था, आपका कहना यह था क्या वाकई अदिल का फोन उनके पास ही था जब वह पुलिस टेशन में थे कैंश हम लोग को कहीं से जानकारी पारी थी कि वो पुम्ह सो असके पास फों का॥ हा दोनों फौन उसी के पास थे। थिधी patience काम कारी वो पुलिस के सुन आइपोन उसी के पास थे पर हमें यह इन्टोमेशन मिली थी कि दोनों को पून के पास ते दूरिंग कस्टेडी फिर जब आथर और गया तब उसके पासे फोन नटाये गए जो उनकी वकील को उनका पक्ष देने का मोका दिया गया गया तो खुझी अपने मुबाल जब पून कर रहे तो मैं नहीं ले सो खुझी थी मैं नहीं ले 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 थी अवर उस्टर में पर जब हर ले अज्वन करको कॉछिश। मुझे भुझे मारुंगा, मैं तुम्हारी लोटा दोगा, मैं यह सब करूंगा, किसी औरे कोई अगरत के साथ ज्ट्री नाजय संंबन नहीं र Czech K तब में कैसे बिलीव करूँ तुम मैं आखरी बार मैं अल्ला की कसम करूँ नहीं अब अल्ला की कसम मत काओ तुम बहुत बार कुरान की कसम का चुके और अब तोड़ चुके हो अब मत काओ अब मत काओ तुम पर मैं नहीं बिलीव करती तुम पर मैं तुम पर विश्वास नह करती है उनके माबाप को आना चाहिए उनके माबाप को आना चाहिए उनके माबाप ने भी उनको कितनी बार बोला है हाला कि उनके माबाप को भी सब कुछ पता है और अभी उनके माबाप भी बहुत गलत स्टेटमेंट देरे मेरे खिलाफ बहुत जयादा गलत स्टेटमेंट दे रहे उनके मा रुप्या भी यहां पर लेकर आदिल नहीं आये वो गिरेवा 1 करोड रुपय लेकर आया था, कहां से 1 करोड लाया था, तो मुझसे 1 करोड क्यों लिया, मेरे पास तो बैंकर स्टेटमेंट है, जब उनके वकील को भी बोलने का मोका दिया गया, कि उनके पास फोन था या नहीं, उन्होंने कही ना कही पुलिस को गलत ठहरा द अज़े बताएंगे, क्या होगा फाइनल है कि उसकी बेल की एप्लिकेशन पर येरिंग चूस्डे को होगी, और पोलीस ने जो बुरीस कस्टडी की मांगी, उसका फैसना थोड़ी देने आ जाएगा, वो आप लोको बता जाएगा, तो फिर भी राकी, अमने देखा कि उनक लेकिन जो खुरूर्ता और जो उन्होंने मुचे सताया है वो मैं बुल लिह सकी, तो मैंने पुचा हुज इए, मैं अभी जिम कर थी तो जब मुझे उन्द ते तो उन्हों जट साब में का था कि मंडे को होगा, क्या मुझे नहीं पता का लोग क्या केते मंडे को बुलाए आघर है कि मेरी हजबनादील का जो अड़केट यहाँ पेश भाग के घट में जलदी से बाग के आई मेरी एड़कित भी सब बुलिस बाग के अगी क्या मंडे को तो बोला गया ता तो अभी जसा क्या से हुता अब है, सडनली सभ क्या हो गया, कुछ पता निंच जला लेकि तो इसे साथे वीडियो से आरे आपको टॉचर कर रहे हैं? मुझे तंकिया मिल रही है कि अगर मैंने खामोश नहीं रही तो मेरे सारे वीडियो बारेल हो जाएगी अगर मुझे अगर वो दूसरी शादी कर लेते हैं आपके होते हुए तो आप क्या कहना जाएंगे उस पर? देखें चार शादी अक्यसे अलाओ है ऐसे भी कोई उठके आ जाएगा और चार शादी अलाओ कर देगा मुझे पता चला है जो भी कैसे है मुझे नहीं पता है वो मैं इंक्वारी करूंगी हुई है नहीं हुए बट हुई है और मुझ से शादी हुई है सिर्फ मुस्लिम लोह से नहीं हुई है तो मुस्लिम लोगर चार शादी मानता है तो कोट मेरेज नहीं मानेगा आप क्या रहना चाते हैं यह आदिल खान के साथ अधिने एक्स्टामेरिटल अफेर बीवी के होते हुए इनोंगे किया है वो लड़की ने आडियो में कभूल किया कि मेरे दिल आगया है और तुम्हें 100% वो छोड़ेगा मेरे लिए और उन्होंने मुझे दोनोंने मिलके मुझे हैरेसमेंट भी किया है मारा भी है और मैं कु जागे फिद इनल जा मैं तस्विर कैस के पीछे किया राज है रिट में पूछे। को अजय को अजय तेख्ष भोगा रहे यह थे देख्ष है।